चलाल बो का के हम आगे।
चलो ठीक है, कोनो बात नहीं के प्रशासन में भरोसा रखो, शांति रखो, शांति रखो। चलिए ठीक है। नमस्कार, मैं हूं मदन राज और आप देख रहे हैं राज तक न्यूज़। मैं इस समय मधुबन थाना के अंतर्गत ग्राम सभा सिसवा बलुआ में हूं। बड़का बलुआ गांव का नाम है। लोकसभा घोसी है लेकिन विधानसभा मधुबन है, थाना मधुबन, जिला मऊ। हम लोग मौजूद हैं और बहुत दर्दनाक घटना है। बता दें कि मृतक आखिरी काल अपने भाई से करके फ़ोन करके बात किया था। तो पूछते हैं कि उसके पहले की कहानी कि आखिर में क्या हुआ कि उस पोजीशन पर यह घटना पहुंची और क्यों हुआ, इसके बारे में बात करेंगे। तो माता जी हैं और भाई साहब हैं, तो पहले इनसे पूछते हैं भैया से कि आपके भाई साहब थे, पहले तो अपना नाम बताइए।
जी। विनोद पासवान।
पासवान साहब, तो वो आपके भाई थे, क्या नाम था?
जी। जी। मनोज पासवान।
कितना भाई आप लोग हैं?
दो भाई थे।
आप बड़े हैं कि वो?
वो बड़े थे।
आप छोटे हैं?
हाँ।
तो क्या मैटर क्या था उनकी जगह में थे?
उनका ससुराल कोटिया गांव में थी।
अच्छा।
ग्राम मिसरौली कोटिया गांव में थी।
अच्छा, तो फिर क्या घटना क्या हुआ है?
घटना वही जो गए थे यहाँ से सुगी चौर बाज़ार में गए थे तो वहाँ पे उनके साढ़ू थे, उसने मारा सुगी चौर वो शाह पासवान।
साढ़ू का नाम? तो साढ़ू क्या कहा आपने आपके भाई से?
हमारे भाई से सुगी चौर बाज़ार में चौराहे पे उसको मारे भैया को हमारे, और उसके मारने के बाद दुकान पे गए तो वहाँ पे झगड़ा हुआ तो मैं गया था उनके घर, उनके साढ़ू के, तो उनके बाप कह रहे हैं कि तेरे जितना पावर है तू उतना पावर लगा ले।
किसका बाप?
उन्हीं का साहब का बाप।
यानी आपके भाई का साढ़ू साहब, उनके पिताजी कह रहे हैं कि जितना जितना पावर है पावर लगा लो।
हाँ, उनके बाप। हाँ। हाँ, तो मैं बोला कि ठीक है कोई बात ना है। उसके बाद <clears throat> मम्मी फ़ोन की तो कही कि देख कहाँ गया है, तो ससुराल चले गए थे। तो उसके बाद हाँ, वहाँ पे जब थोड़ा मैटर वो हुआ तो हमारे पे फ़ोन किए कि आके हमके बचा ले, हमके मार दिए सब।
आपके भाई साहब, आपके भाई साहब।
हाँ, थोड़ा डरा हुआ था।
तो जब फ़ोन पे जब फ़ोन किए तो उस समय समय क्या हो रहा था? लगभग रात में।
वही साढ़े आठ। हाँ।
तो आपसे फ़ोन करके बोले कि हमको बचा लो।
हाँ।
तो क्या इससे पहले क्या कहानी है कि ये नौबत आई कि आपको भाई को बोलना पड़ा? अच्छा, आपके जो भाई के साड़ी वो क्यों मारे, इसके पीछे कौन है?
साहब हैं।
साहब।
हाँ।
अच्छा, उसमें कुछ मीडिया में छपा है कि साली का चक्कर क्या है, साली क्या है, कहानी क्या है?
अब साहब चलते थे साली से और भाभी भी उन्हीं से चलते थे।
यानी आपके भाई के जो बीबी हैं और अपने जीजा से संपर्क में थी,
हाँ। हाँ हाँ।
तो फिर आपके भाई को मालूम नहीं था?
मालूम हुआ तभी तो ससुराल चली गई, वहाँ वहाँ पे अपने नैहर चली गई।
वहाँ पे जाने के बाद कह रही है कि मेरे जीजा कहेंगे तो मैं जाऊँगा जाऊँगी नहीं तो नहीं जाऊँगी।
तो आपके भाई की शादी कितने साल हो गया?
ढाई वर्ष हो गया था।
तो इसका मतलब कि सब आपको ये जो चक्कर है पुराना है तभी तो।
हाँ। हाँ।
तो जो आपके भाई साहब साढ़ू भाई उनकी इस पहले की शादी हो चुकी है, पहले वो बड़े हैं।
साढ़े हाँ।
तो आपके भाभी के कितने बहन हैं?
हाँ, सबसे बड़े वही हैं। ये हैं तीन बहन।
ये आपके भाभी कितने स्थान पे थे?
माझिले।
माजिल है, यानी उसके पहले वो साहब साहब हैं, उसके बाद माजिल, उसके बाद है।
हाँ। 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 हाँ।
तो आप कह रहे हैं कि यानी दोनों सालियों से उनका संपर्क था, आप ये कहना चाह रहे हैं।
हाँ। हाँ।
तो आपके भाई को कब पता चला? कभी बताया भाई बीच में कि हमारी बीवी है हमारे साढ़ू भाई के संपर्क में है?
उनको जो छः सात महीने हुआ जब पहुँचाने गए थे तब उनको पता चला है।
यानी शादी के बाद पता नहीं था। तो नहीं नहीं, शादी के बाद जैसे एक महीना, दो महीना, चार महीना, कहने का मतलब कि डेढ़ साल तक उनको भनक नहीं लगी, क्योंकि ढाई साल शादी बता रहे हैं।
हाँ, शादी के पहले पता नहीं था। नहीं लगी थी। हाँ।
तो फिर आप लोग उससे पहले समझाने की कोशिश नहीं की? आपके भाई कभी किए होंगे, कभी घर में झगड़ा नहीं होता था जैसे?
हम लोगों को पता नहीं चल रहा था कि क्या करें। झगड़ा होता था हम लोग अपने में करते थे।
अच्छा,
हाँ, हम लोग करते थे और जैसे वो दोनों अपने में करते थे तो हम लोग भैया को ही बोलते थे, उनके बीवी को कुछ नहीं बोलते थे।
लेकिन आपके भाई बता नहीं पा रहे थे नहीं?
नहीं।
नहीं तो मान जैसे आप आप तो झगड़ा सुनते थे लेकिन समझ नहीं पा रहे थे कि झगड़ा क्यों हो रहा है घर में, भाभी भैया से क्यों हो रहा है, ये नहीं पता था आप लोगों को।
हाँ। हाँ। नहीं है।
बस आप ये ये था कि भाई हमारा गलत है, भाभी सही है, इसलिए भाई को आप लोग डांटते थे।
हाँ। हाँ।
तो फिर जब उस दिन आखिरी बार फ़ोन किया भाई साहब आपका, तो जब आप का बोला कि हमारी जान चली जाएगी बचा लो, तो फिर आप क्या किए?
हाँ। हम गए थे आधा रास्ता ढूँढे उसके बाद से चले आए नहीं मिले तो।
आप घर नहीं गए?
फिर वही लड़का फ़ोन किया तो कह रहा है मतलब जिसके मोबाइल से जिसके मोबाइल से वो फ़ोन किए थे।
लड़का कौन? अच्छा, वो लड़का कहाँ का था?
वो रसूलपुर वो भी मिसरौली गाँव का था।
अच्छा।
वो भी मिसरौली गाँव का था। तो उसने फिर फ़ोन किया तो कह रहे हैं कि ये जा रहे हैं घर, तो हम उसमें रुक गए वहीं भैरवपुर से थोड़ा आगे गए थे रुके फिर।
अच्छा।
जाने के बाद फ़ोन आ गया तो मैं चला आया कि आ रहे हैं तो आने दो।
अच्छा, ये बताइए कि आपके भाई के ससुर जिंदा हैं?
हाँ।
वो लोग नहीं एक इस बात पर कोई ध्यान दे कि अरे हमारी एक लड़की की शादी वहाँ है और अपन बड़ा दामाद ऐसा परेशान कर रहा है छोटे दामाद को, माझिल दामाद को, ऐसा नहीं?
जब सब कुछ उन लोगों को पता था सारा चीज़ उन लोगों को पता हाँ, सब लोग जान हाँ, सब लोग जानते थे।
सब लोग जानते थे पूरी कहानी। तो आप जब आपका भाई बोला ये बात कि बचा लो, तो फिर घर नहीं डायरेक्ट ससुराल नहीं पहुँचे आप?
नहीं ससुराल नहीं गए वो फिर बाद बाद में वो लड़का फ़ोन किया ना कि हाँ वापस जा रहे हैं घर यहाँ पे आ रहे हैं।
बीच से लौट कि वापस जा रहा है। अच्छा, फिर कब मालूम पड़ा आपका भाई की लाश कहीं नहर में मिली थी?
मैं गया था ढूँढने ससुराल जाना था उनके, तो गया तो नहर में मार के फेंके थे सब लोग।
कौन बताया आपको?
मैं जा रहा था ढूँढने के लिए।
रास्ते में आपको स्वयं मिल गए?
हाँ हाँ मैं जा रहा था ससुराल उनके ढूँढने के लिए।
अच्छा।
सुबह साढ़े आठ उठ बजे के वहाँ पे पहुँचा था।
अच्छा, फिर उसके बाद आप, आप, आप अपने भाभी से मिले?
नहीं मिले नहीं।
घर वालों को नहीं बोले कि आप, आप तो मुकदमा शायद कराए हैं आप लोग,
हाँ।
तो क्या लग रहा है यही यकीन है कि ये साहब ससुर सब मिले हुए हैं?
हाँ सब लोग मिले हुए हैं।
अभी पुलिस क्या कही आप?
पुलिस कोई सुनवाई नहीं कर रही है, कुछ नहीं कर रही है, अभी तक गिरफ्तार नहीं किया है उन लोगों को।
कुछ नहीं। चलिए माता जी इनसे पूछते हैं। माता जी चलो आप ये बताइए कि आपका लड़के से और सब आपकी बहू से
अरे हमार तो कोनो अकिलिए ना आती है कि हम का करी हमार लड़का के खा गल बा लोग।
नहीं नहीं कभी झगड़ा घर में होत रहल तो कभी सुनलू मर्द मेहरारू तो कभी कहलू ना कि ये बहू बहू कहाँ लड़त हो?
हर रोज झगड़ा करत रहली हाँ। त अपन लइका के हम डांटत रहनी कि बाबू न छुइह।
तो के बस ही रहला कि हमार लड़का गलत हमार बहू सही है।
हाँ। हम लइका के अपनी डांटत बोलत रहनी जा आ उ त भीतरे भीतरे उ का करत रहली अब हमके पता ना कि का करी उ।
ना समझ पौलू।
नहीं। ये कुल बात बा का करी हमार भैया के खा गली अच्छे लाल बो का के हम के।
चलो ठीक है, प्रशासन में भरोसा रखो, शांति रखो, शांति रखो। चलिए ठीक है, माता जी अपनी भावनाओं को नहीं रोक पा रहे हैं। बता दें घटना यह है कि इनके भाई साहब, ये दो भाई हैं, पासवान समाज से हैं। बड़ा भाई का शादी हो गया, छोटा भाई का शादी नहीं हुआ है। और जो छोटा भाई है वो बता रहे हैं कि हमारी भाभी हैं और भाभी की एक छोटी बहन, यानी इनके भाई जो भाभी है तीन बहन हैं, तो एक का शादी साहब हैं उनसे हुआ और माझिल का इनके भाई से शादी हुआ। तो इनके कहने के अनुसार बता रहा हूँ आपसे कि इनका ये कहना है कि मेरी भाभी और भाभी की छोटी बहन बड़े वाले जो हैं साढ़ू भाई से प्यार मोहब्बत जो भी आप रिश्ता रख लीजिए, आपकी मर्जी है, स्वतंत्र हैं, उनसे संबंध था। और जब इसकी जानकारी हुई तो इनका भाई साहब ऑब्जेक्शन देने लगे अपने मैडम पर, क्योंकि इनकी मैडम उनसे संपर्क में थी। और ये कह रहे हैं कि भैया जब विदाई कराने जाते थे तो बोलती थी कि जब तक जीजा नहीं कहेंगे तब तक मैं घर नहीं जाऊंगा। और माता जी कह रहे हैं कि घर में लड़ाई होती थी तो इनको यही था कि हमारी बहू तो स्वच्छ है और हमारा बेटा ही गलत है, इसीलिए वो झगड़ा कर रहा है बार बार। लेकिन इस तरह यही समझ में आ रहा है कि इनका पुत्र जो है मनोज पासवान साहब, पूरी कहानी एक तरह से कहा जाए तो परिवार न टूटने की वजह से उसको दबाने की कोशिश की कि परिवार न टूटे, और इसके लिए वो समझाते होंगे शायद। ये लोग झगड़ा वो करती थी और घर वाले सोचते थे कि हमारा परिवार, हमारा भाई, ये सोचते थे हमारा भाई गलत है, ये सोचती थी कि हमारा लड़का गलत है, लेकिन गलत कोई और निकला। और बता रहे हैं कि साहब जो साड़ू हैं वो विदाई करा के लेकर गए और फिर ये आने की कोशिश नहीं की। और घटना ये हुई कि जब ये गए घर पे ससुराल लाने के लिए अपने बीवी को, तो आखिरी काल इन्हीं भाई साहब को फ़ोन किए थी कि भैया हमको बचा लीजिए, क्योंकि मीडिया में भी यही छपा है। तो कहा जाए तो पूरा बीमारी पुरानी थी, जब तक दबाना था मनोज पासवान दबाने की कोशिश किए हैं, परिवार न टूटे, लेकिन जो खुदा को मंजूर था वही हुआ। आपकी क्या राय कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। ऐसी खबरों के लिए राज तक न्यूज़ चैनल देखते रहिए।